हेलो बच्चों, मैं स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे इस सेशन में। आज के सेशन में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि अगर आप csir net या jrf की प्रिपरेशन कर रहे हैं फॉर मैथमेटिकल साइंसेज एग्ज़ाम, तो आपको कैसे तैयारी करनी है कि आप जो है एग्ज़ाम क्वालिफाई कर सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात कि csir NET jrf exam है क्या। आप लोगों में से ज़्यादातर लोगों को ये पता होगा। मैं उनके लिए जो शायद ये पहली बार सुन रहे हो नाम, वैसे तो कम ही लोग होंगे ऐसे, लेकिन अगर कोई आप में से है जो पहली बार ये नाम सुन रहा है तो उनके लिए मैं बता दूं कि csir net या jrf क्या एग्ज़ाम है। बेसिकली ये एग्ज़ाम एक ही होता है आपका, ठीक है ना, जो सीएसआईआर कराता है, CSIR with NTA है ना, NTA CSIR exam. और ये नेट का जो एग्ज़ाम है, ये बेसिकली नेट अगर कहा जाए, इसमें पेपर तो एक ही होता है, there is a single paper. उस सिंगल पेपर से ही कुछ लोगों को नेट अवार्ड किया जाता है, जिसको एलएस भी बोलते हैं, लेक्चररशिप, और कुछ लोगों को जेआरएफ, ठीक है ना, जूनियर रिसर्च फेलोशिप। तो अब इसमें होता क्या है कि बस इनका नंबर का फ़र्क होता है जेआरएफ और नेट में। जेआरएफ के लिए थोड़े ज़्यादा नंबर चाहिए होते हैं क्वालिफाई करने के लिए, नेट के लिए थोड़े कम नंबर चाहिए होते हैं। और बाकी नेट और जेआरएफ में और क्या डिफरेंसेस हैं, इसके लिए जल्दी ही मैं जो है आप लोगों के लिए एक और वीडियो बनाने वाला हूँ। फिलहाल अभी बस ये जान लीजिए कि एक पेपर होता है जो एनटीए सीएसआईआर कराता है। बहुत सारे एग्जाम्स के लिए होता है ये, मैथमेटिकल साइंसेस का भी होता है, फिजिकल साइंसेस का भी होता है, Chemical Sciences का भी होता है, Life Sciences का भी होता है। तो मैथमेटिकल साइंसेस में मैं यहाँ पे आज की वीडियो में केवल मैथमेटिकल साइंसेस पे ही चर्चा करने जा रहा हूँ। तो जैसे मैंने आपको बताया कि नेट और जेआरएफ का पेपर एक ही होता है, नंबर के हिसाब से डिसाइड होता है कि आपको नेट मिला है या जेआरएफ मिला है। नेट मिलने के बाद जहां आप कॉलेजेस में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई कर सकते हो, वहीं जेआरएफ क्लियर करने के बाद आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए तो एलिजिबल हो ही जाते हो, साथ ही साथ आप बहुत ही बेहतरीन इंस्टीट्यूशन से पीएचडी करने के लिए भी एलिजिबल हो जाते हो। हालांकि एलिजिबिलिटी आपको वैसे भी प्राप्त हो सकती है, लेकिन यहाँ पे जो है पीएचडी से आपको क्या मिलता है, जेआरएफ अगर आप होल्ड करते हैं और आप पीएचडी में एडमिशन लेते हैं तो आपको एक स्कॉलरशिप मिलती है, जिसके संदर्भ में मैं आपको बाद में बताऊंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो ये है आपका कि नेट क्लियर करने पे आप असिस्टेंट प्रोफेसर लग सकते हो कॉलेजेस में, एलिजिबल हो जाते हो, और जो ये मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। और जेआरएफ होने के बाद जो है आप पीएचडी के लिए एनरोल कर सकते हो और साथ ही साथ असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये एग्ज़ाम से ये आ, होता है, ठीक है ना।
अब ये एग्ज़ाम का जो है पैटर्न कुछ ऐसा होता है कि तीन हिस्सों में पेपर आता है इसका, तीन पार्ट होते हैं इसके। पहला पार्ट होता है आपका जनरल एप्टीट्यूड, दूसरा पार्ट होता है आपका MCQ subject base. Subject base मतलब ये होगा कि आपका अगर मैथमेटिकल साइंसेज है, जो इस चीज़ की मैं बात कर रहा हूँ, मैथमेटिकल साइंसेज का एग्ज़ाम है, है ना, तो आप जो है सब्जेक्ट बेस्ड में आपके पास मैथमेटिक्स के जो टॉपिक्स हैं, जो कि आगे मैं आपको बताऊंगा, उनमें से क्वेश्चंस आएंगे। और ऐसे ही यहाँ एमएसक्यू, एमएसक्यू होता है मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चंस, मतलब जिसमें एक से ज़्यादा उत्तर भी सही हो सकते हैं। तो पेपर पैटर्न आपका ऐसा हो गया, general aptitude, MCQ and MSQ, ठीक है ना। अब एक बार ये देख लेते हैं कि ये कितने नंबर का पेपर होता है, कितने क्वेश्चंस करने होते हैं और कितना आपको समय दिया जाता है, ठीक है ना। तो टोटल आपको जो है थ्री आवर्स का टाइम दिया जाता है। टोटल क्वेश्चन पार्ट ए में बीस होते हैं, पार्ट बी में चालीस होते हैं, पार्ट सी में साठ होते हैं। तो टोटल एक सौ बीस क्वेश्चन आपके पास आते हैं, ठीक है ना। एग्जाम में एक सौ बीस क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। तो क्या आपको ये सारे करने हैं? नहीं। यहाँ पे देखो ये लगाया है अपर लिमिट कि आप पार्ट ए में पंद्रह से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं कर सकते, पार्ट बी में पच्चीस से ज़्यादा नहीं कर सकते और पार्ट सी में बीस से ज़्यादा नहीं कर सकते। तो साठ में से बीस के आंसर देने हैं यहाँ पे, चालीस में से पच्चीस के आंसर देने हैं और बीस में से पंद्रह के आंसर देने हैं। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो आपको एक्चुअली अटेम्प्ट करने हैं वो डायरेक्टली एक सौ बीस का एक तरीके से आधा, साठ क्वेश्चन आपको टोटल ये तीनों पार्ट मिला के अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है ना। उसके बाद मार्क्स कितने मिलते हैं आपको सही आंसर देने पे, तो जो पार्ट ए के क्वेश्चंस हैं उस पर आपको दो मार्क्स मिलते हैं, है ना, सही करने पे। पार्ट बी पे आपको थ्री मार्क्स मिलते हैं सही करने पे। पार्ट सी में आपको फोर पॉइंट सेवन फाइव मार्क्स मिलते हैं सही करने पे, है ना। मैक्सिमम मार्क्स ऑब्वियसली आप देख सकते हो कि यहाँ से थर्टी मार्क्स ए से आप ला सकते हो, बी से मैक्सिमम सेवेंटी फाइव मार्क्स ला सकते हो और सी से मैक्सिमम नाइन्टी फाइव मार्क्स ला सकते हो, ठीक है। तो टोटल जो है आपका जोड़ के ये टू हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर हो गया, ठीक है ना। और कितने नंबर चाहिए होते हैं नेट और जेआरएफ क्वालिफाई करने के लिए, इस पे जो मैंने आपको बताया कि नेक्स्ट जो मेरा वीडियो आने वाला है उसमें इस संदर्भ में मैं आपको जानकारी दूंगा, ठीक है ना। और इनकरेक्ट के लिए क्या होता है कि पार्ट ए में अगर आपने इनकरेक्ट करा है तो आपको minus point five marks, part B में करा है तो minus point seven five marks कटेंगे, है ना। और पार्ट सी में कोई माइनस मार्किंग नहीं है। तो दो सौ नंबर का क्वेश्चन है, तीन घंटे का समय है, ठीक है, और इस प्रकार से आपको अटेम्प्ट करना है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका एग्जाम पैटर्न कैसा होता है इसका। अब क्वेश्चन ये है कि तैयारी कैसे करें, ठीक है ना। तो कैसे तैयारी करें, तो सबसे पहली बात, get best content and study material. अब क्वेश्चन है कि कहाँ से गारंटी मिलेगी कि आपको बेस्ट कंटेंट मिल रहा है, बेस्ट स्टडी मटेरियल मिल रहा है। तो इसके संदर्भ में आपको स्वतः ही रिसर्च करनी पड़ेगी। हालांकि हम भी आपको जो है कंटेंट प्रोवाइड करते हैं, कंटेंट के प्रकार हैं हमारे पास, आपको जो है लाइव क्लासेस दी जाती हैं, साथ ही साथ जो है आपको उसके हर क्लास के जो है पीडीएफ नोट दिए जाते हैं, डीपीपी दिए जाते हैं, उनके सोल्यूशन दिए जाते हैं। तो we also provide the content. और भी बहुत सारी जगह से आपको कंटेंट मिल सकता है। तो जो भी आप थोड़ा रिसर्च करेंगे और आप देखेंगे, वहाँ से आप देखिएगा कि जो भी आपके लिए उचित हो वहाँ से आप कंटेंट लीजिए। तो बेस्ट कंटेंट आपको पहले तो लेना है। उसके पश्चात जब आप कहीं भी अगर आप ज्वाइन करते हैं, कैसे भी आप तैयारी कर रहे हो, चाहे स्वतः तैयारी कर रहे हो, चाहे किसी भी माध्यम से तैयारी कर रहे हो, ऑनलाइन माध्यम से, ऑफलाइन माध्यम से, जैसे भी आप तैयारी कर रहे हो, ये जो हिस्सा है सेकेंड पॉइंट जो है, make short notes for quick revision. जब आप एग्ज़ाम होने के एक महीने पहले वाले समय पे होते हैं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरत आपको पड़ती है कि आप कैसे कैसे पढ़ाई करें, कैसे रिवाइज़ करें। तो जब अगर आपने ये शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं अपने पढ़ाई के दौरान, तो लास्ट समय में जो आपका रिवीजन है ना, वो बहुत ही बहुत ही जल्दी हो जाएगा। तो इसलिए हर टॉपिक, जो भी टॉपिक आप पढ़ते हैं, जिस भी माध्यम से पढ़ते हैं, आपको हमेशा शॉर्ट नोट्स बनाने हैं टॉपिक वाइज, ठीक है ना। लास्ट टाइम पे आपकी बड़ी मदद करेंगे वो। उसके बाद solve previous year questions. Previous year question करना बहुत ही बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। और जब मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बात कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे केवल net jrf के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ आप गेट के ले लो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, आप जैम के ले लो, IIT JAM के भी पेपर के जो क्वेश्चंस होते हैं अच्छे लेवल के होते हैं। उसके अलावा आप जो है क्या नाम है एनबीएचएम के क्वेश्चंस ले लो, है ना, और CSIR के तो आपको लेना ही है। और भी आपके पास कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हों जहाँ पे कि आपके जो मैथमेटिकल साइंसेस का सिलेबस का टॉपिक है वो आता हो, उसके भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप ट्राई कर सकते हैं। तो ये पूरा क्वेश्चन बैंक आपके पास होना चाहिए, ये सारा जो है आपको सॉल्व करना है। तो ये क्वेश्चन पेपर हो गए, प्रीवियस ईयर का मतलब ये है, ये सारा आपको करना है। उसके पश्चात आपको ऑनलाइन माध्यमों से जो भी मॉक टेस्ट आप अफोर्ड कर सकते हैं और साथ ही साथ जो आपकी रिसर्च के अकॉर्डिंग अच्छे मॉक टेस्ट हों उनको ज़रूर जो है दीजिए। ऑनलाइन मॉक टेस्ट देने से आपको एक ये पता चलेगा कि एक्चुअल एग्ज़ाम में जो है कैसे आपको क्या नाम है क्वेश्चन सॉल्व करना है, एक प्रकार से आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो ऑनलाइन मॉक टेस्ट ज़रूर आपको देने हैं। तो ये तो हो गया आपको क्या नाम है कि कैसे आपको एक्चुअली प्रोसीड करना है। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि सबसे पहला पॉइंट ये है कि आपको बढ़िया क्वालिटी का कंटेंट चाहिए। अब बढ़िया क्वालिटी का कंटेंट विभिन्न माध्यमों से आपको प्राप्त हो सकता है, लेकिन सबसे जो बच्चे पढ़ाई करते हैं स्वतः, बहुत बच्चों को आदत होती है स्वतः पढ़ने की, और जिनको स्वतः पढ़ने की आदत नहीं भी है, जो कहीं से भी कंटेंट पढ़ रहे हैं, उनके लिए मैं कुछ टॉपिक्स बताने वाला हूँ जिस पे आपको बहुत ही ध्यान लगा करके तैयारी करनी है। सो ये टॉपिक्स हैं, चार टॉपिक हैं मेन फोकस टॉपिक्स, इन पे आपका मेन फोकस होना चाहिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं net jrf की मैथमेटिकल साइंस से। क्या क्या है? पहला सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका रियल एनालिसिस। बिना रियल के किसी की नैया पार नहीं होगी। रियल एनालिसिस का आपका जो कंटेंट आता है ये 50 से 55 नंबर तक का आता है, समझ लो, ठीक है ना। लीनियर अलजेब्रा भी ऐसे ही 50 टू 55 मार्क्स, ये भी आपका 50 टू 55 मार्क्स का आता है, ठीक है।
50 टू 55 मार्क्स का। एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा आपका 20 टू 25, कभी कभी 30 तक भी पहुंच जाता है। कॉम्प्लेक्स एनालिसिस भी आपका 20, 25 टू 30 मार्क्स का। तो ये आप देख पा रहे हो कि ये कंटेंट ही अगर मिनिमम मिनिमम भी लगाओ तो कितना ज़्यादा निकल जाएगा, 120 में 140-45 के आसपास ज़्यादा ही आई थिंक हो जाएगा। हाँ, 140-45 के आसपास पहुंच जाएगा, है ना। और आप सरप्राइजिंगली, आपको शायद पता हो नहीं पता हो तो मैं बता देता हूँ कि बहुत ज़्यादा नंबर नहीं चाहिए होते हैं पास होने के लिए। लास्ट टाइम जो कट ऑफ गई है आई थिंक वो 98 गई है, मतलब जो अभी आपका जून में हुआ है एग्जाम, ठीक है ना, जून 2023 और दिसंबर वाला जो कंबाइंड एग्जाम हुआ था। तो ऐसा नहीं कि 200 में आपको 140, 145, 160 लाने हैं, नहीं, वो आगे तब तो फिर आप टॉप रैंकर्स में से आ जाओगे। तो नंबर इतने ज़्यादा नहीं लाने होते हैं, इसलिए मैं कहता हूँ कि ये टॉपिक जो है सबको फोकस करके पढ़ना है। इसके अलावा एक होता है ना कि डूबते को तिनके का सहारा, तो तिनके का सहारा ये है, जैसे आपके भाई इसको हम प्योर मैथमेटिक्स बोलते हैं, ये जो हिस्सा है this we call pure mathematics, है ना, इसको हम क्या बोलते हैं, प्योर, ये प्योर मैथ्स का हिस्सा आता है। तो प्योर मैथमेटिक्स तो मेन फोकस है आपका, ठीक है ना। उसके बाद वही है कि अगर इसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हुआ कुछ तो संभालने के लिए आपके पास ये तीन भाई लोग हैं। और भी इसके अप्लाइड मैथमेटिक्स बोलते हैं, और भी कुछ तो टॉपिक्स होते हैं अप्लाइड मैथमेटिक्स में, बट मैं वहाँ पे वही बता रहा हूँ जो आप जो है मतलब मोस्ट फोकस टॉपिक्स, पूरा सिलेबस नहीं, मैं आपको वो टॉपिक बता रहा हूँ जो अगर आपने अच्छे से तैयारी कर ली तो आपका कोई जेआरएफ नहीं रोक सकता है, ठीक है ना, कोई नहीं रोक सकता है। तो ये है आपका ordinary differential equations, partial differential equations and calculus of variation, ठीक है ना। तो ये भी आपका जब थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा अगर कहीं तो ये भी आपकी मदद कर देगा, इसलिए ये टॉपिक्स भी आपको ध्यान से पढ़ने हैं, ठीक है ना। अब बात करते हैं कि कंटेंट कैसे तैयार करें, ठीक है ना। बता तो दिया सर आपने कि बेस्ट कंटेंट चाहिए, तो कंटेंट अच्छा बनाने के लिए एक तो आप कहीं से कोचिंग ज्वाइन कर सकते हो, कहीं से कंटेंट खरीद सकते हो, लेकिन अपने से और क्या कर सकते हो और क्या ऐड ऑन कर सकते हो, तो मैं आपको यहाँ पे टॉपिक वाइज बुक्स बता रहा हूँ। आप अच्छा ज्ञानार्जन के लिए ये बुक्स रेफर कर सकते हो, और ये सारी की सारी किताबें वही हैं जो मैंने स्वतः पढ़ी हुई हैं, वर्षों से मैंने इनको पढ़ाया हुआ है, तो उस कह दो कि अनुभव के आधार पर मैं आपको ये बुक्स बताने वाला हूँ। तो पहली जो बुक है रियल एनालिसिस के लिए, मैं जो पहली बुक सजेस्ट करूंगा वो होगा elements of real analysis by Shanti Narayan. Shanti Narayan की आपने ग्रेजुएशन वगैरह में बहुत सारी किताबें पढ़ी होंगी, हो सकता है एमएससी में पढ़ी हो। ये बहुत अच्छी किताब है रियल एनालिसिस के पर्पज से। नेक्स्ट जो बड़ी फेमस बुक है, सबने लगभग पढ़ी होती है ये हमारे यहाँ, मलिक एंड अरोरा की आती है मैथमेटिकल एनालिसिस, ठीक है ना, ये भी अच्छी किताब है, आप पढ़ सकते हैं। Next is introduction to real analysis by S K Mapa, ये भी एक बहुत सुंदर किताब है, ये भी पढ़ सकते हैं आप। और ये वो किताबें हैं जो मैंने पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा लिखा हुआ है। ये आपका रियल एनालिसिस का कंटेंट कहाँ से कहाँ तक ले आएगा आपको, पॉइंट सेट टोपोलॉजी, जो point set topology of R है वो कंटेंट हो जाएगा इसमें। उसके अलावा limit, continuity, differentiability, sequence and series, sequence of functions, Riemann integration, इतने टॉपिक्स यहाँ से, फंक्शन ऑफ बाउंडेड वेरिएशन, ये इन चारों किताबों से आपको कवर करने पड़ेंगे, ठीक है ना।
अब पांचवी किताब जो है कैलकुलस ऑन मैनीफोल्ड्स स्पिवैक की, ये किस लिए है? जो आपका एक यूनिट आता है, यूनिट नहीं एक हिस्सा होता है रियल एनालिसिस में, वो होता है आपका फंक्शंस ऑफ सेवरल वेरिएबल का लिमिट कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी। तो फंक्शंस ऑफ सेवरल वेरिएबल के लिए इससे अच्छी किताब मैंने नहीं देखी है। सबसे बेस्ट किताब जो मैं रेफर कर सकता हूँ ये यही है, ठीक है ना। अगर आपके पास भी कोई कैलकुलस ऑफ कैलकुलस ऑन मैनीफोल्ड्स पे किताब हो तो जरूर कमेंट में मुझे बताइएगा। तो ये किताब जो है मेरे अनुभव के आधार पे आप जो है इसको डेफिनेटली देख सकते हैं और अच्छी किताब है ये। तो ये सारा आपका रियल एनालिसिस का हिस्सा कवर हो गया। उसके पश्चात आते हैं नेक्स्ट है आपका लीनियर अलजेब्रा। लीनियर अलजेब्रा में वैसे दुनिया भर की किताबें आपके मार्केट में जो है आप देखोगे अवेलेबल हैं, टीचर भी आपको बताते होंगे। मेरा सबसे अच्छा अनुभव रहा है, जितनी भी किताबें मैंने लीनियर अलजेब्रा की पढ़ी या पढ़ाई है, सबसे अच्छा अनुभव रहा है इस किताब के साथ, लीनियर अलजेब्रा बाई फिडबर्ग। ये जो किताब है ये इतनी ज़बरदस्त बुक है कि इसमें आपके पास जितना भी आपका CSIR NET का कंटेंट है वो सारा का सारा है और बहुत ज़्यादा डिटेल में है और बहुत ही कह दो कि अच्छे क्वालिटी के क्वेश्चंस कलेक्शन है, थ्योरम्स कलेक्शन है और कुल मिला के ओवरऑल देखा जाए बहुत अच्छे से चीज़ों को समझाया है लीनियर अलजेब्रा की इस पुस्तक में। और भी बहुत सारी किताबें होंगी जो आपने पढ़ी होंगी, हो सकता है उनमें भी आपको अच्छा कंटेंट मिलेगा नो डाउट, लेकिन ये मेरे अनुभव के लिए जो है ये किताब सबसे अच्छी मेरे अनुभव के अनुसार। नेक्स्ट है आपका linear algebra by Vivek Sahay and Vikas Bisht. ये भी एक अच्छी किताब है, इसमें भी अच्छा कलेक्शन ऑफ के दो प्रॉब्लम्स है और अच्छा कलेक्शन ऑफ थ्योरी है, ये भी आप पढ़ सकते हैं। और एक लीनियर अलजेब्रा में एक हिस्सा होता है मैट्रिक्स का, तो मैट्रिक्स के लिए बहुत सारी किताबें चलती हैं, परंतु एक किताब जो मुझे पर्सनल फेवरेट है मेरी वो है आपकी करीम एम अबादिर की। इसमें इन्होंने जो है मैट्रिक्स अलजेब्रा बहुत ही डिटेल में थ्योरम्स के प्रूफ है ना, और बहुत कह दो कि एक प्रकार से थोड़ा सा एडवांस लेवल तक का इसमें कवर करा हुआ है, जो आपको मैट्रिक्स वाला हिस्सा समझाने में बड़ी मदद करेगा। तो ये तीन किताबें अगर आपने अच्छे से अध्ययन कर लिया इनका तो आपका लीनियर अलजेब्रा बहुत अच्छी तरीके से तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा। एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा की किताब है, पहली किताब जो है वो है खन्ना एंड भामरी की एक बुक आती है एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा के नाम से। हालांकि इस किताब में आपको लीनियर अलजेब्रा और फील्ड थ्योरी भी मिल जाती है, लेकिन नाम से आती है एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा के। बहुत अच्छी किताब है, प्लीज़ इसको पढ़िएगा। उसके बाद नेक्स्ट आपकी है abstract algebra by Dummit and Foote. Dummit and Foote book का बेस्ट मुझे ये लगा कि इनके पास जो रिजल्ट्स हैं बड़े दुर्लभ से रिजल्ट्स हैं। इनकी बुक में जो कलेक्शन है रिजल्ट्स का वो काफ़ी दुर्लभ है, जो आम किताबों में नहीं पाए जाते हैं। और इनकी भी एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा में जो है आपका फील्ड थ्योरी बहुत अच्छे से क्या नाम है कवर किया है, रिंग थ्योरी कवर किया है और ग्रुप थ्योरी कवर किया है। तो ये किताब भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जो है आप जरूर पढ़िएगा अच्छे दुर्लभ रिजल्ट्स जानने के लिए, ठीक है ना। और क्वेश्चंस का जो इनका एक्सरसाइज का कलेक्शन है वो भी ज़बरदस्त है, ठीक है ना। उसके बाद last but not the least, सबसे अच्छी किताब जो मानी जाती है एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा की, ये किताब सबको ही पढ़नी चाहिए, contemporary abstract algebra by Joseph Galian. ये मतलब कह दो कि बहुत बहुत अच्छी किताब है, ठीक है ना। तो ये तीन किताबें बस मैंने आपको एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा के लिए बताई हैं। अगर आपने इन तीनों किताबों को अच्छे से पढ़ लिया तो आपका एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा जबरदस्त तरीके से तैयार हो जाएगा, ठीक है ना।
और ज़रूर है आपको शॉर्ट नोट्स बनाने, ठीक है ना, वो मैंने पहले बता दिया आपको। लास्ट आपका आता है कॉम्प्लेक्स एनालिसिस। कॉम्प्लेक्स एनालिसिस के लिए मेरी पर्सनल फेवरेट है एच ए प्रिस्टले की बुक आती है इंट्रोडक्शन टू कॉम्प्लेक्स एनालिसिस। ये एक्चुअली इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए लिखी गई है, लेकिन अप्रोच जो है वो मैथमेटिक्स वाली है, मतलब लिखी गई है इंजीनियरिंग वाले बच्चों के लिए, जो प्रोफेसर हैं वो किसी इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ाते हैं कहीं, परंतु आ, क्या नाम है, है मैथमेटिशियंस वाली, मतलब थ्योरी जो है वो अच्छे से एक्सप्लेन करा है, मतलब ऐसा नहीं है कि केवल स्टेटमेंट लिख दी है, और इवन उस थ्योरम को कैसे क्वेश्चन में अप्लाई करना है वो बहुत ही अच्छे तरीके से एग्जाम्पल्स के माध्यम से इसमें समझाया है। तो ये किताब मैं डेफिनेटली आपको रेफर करूँगा। उसके पश्चात आपका जो है complex analysis by Joseph Beck and Newman, ये भी एक अच्छी किताब है, ये भी आप रेफर कर सकते हैं। और एक किताब जो आपको सब सजेस्ट करेंगे वो है लास्ट में, ये वैसे इसका नंबर आमतौर पे ऊपर रखा जाता है, बट ऐसा कुछ स्पेसिफिक ऑर्डर यहाँ पे नहीं है। ये जो है फाउंडेशंस ऑफ कॉम्प्लेक्स एनालिसिस है बाई एस पोन्नुस्वामी। तो ये किताब भी बहुत ही कह दो कि प्रचलित किताब है, बहुत ही अच्छी किताब है, इसको भी आप रेफर कर सकते हैं फॉर कॉम्प्लेक्स एनालिसिस। ये तीन किताबों से अगर आपने कंटेंट तैयार कर लिया तो आपका कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का कंटेंट पूरा तैयार हो जाएगा। साथ ही साथ जितनी भी मैं किताबें बता रहा हूँ उसके साथ सबसे आवश्यक चीज़ है आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने, वो करने हैं, कहाँ से करने हैं मैंने सब आपको बता दिया कहाँ से करने हैं, ठीक है ना। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपका बारी आता है डिफरेंशियल इक्वेशंस का। तो डिफरेंशियल इक्वेशंस का बेटा, डिफरेंशियल इक्वेशन में दो हिस्सा हो गया आपका, partial differential equation, ordinary differential equation. तो आपका एक बुक आता है एम डी राय सिंघानिया का, आपने डेफिनेटली ये किताब पढ़ी होगी, नहीं पढ़ी होगी तो सुनी जरूर होगी। इसमें आपका एडवांस डिफरेंशियल इक्वेशन टाइटल से आता है, इसमें ओडीपीडी दोनों कवर है और पूरा सिलेबस बढ़िया से कवर है। तो ये किताब अगर आपने कर ली तो ओडीपीडी और कहीं और से पढ़ने की आवश्यकता नहीं, लेकिन फिर भी अगर आप रेफर करना चाहते हैं तो एक an elementary course in partial differential equations है बाय टी अमरनाथ, ये भी एक बड़ी अच्छी किताब है, छोटी सी पतली सी किताब है लेकिन बहुत अच्छा कंटेंट है इसमें। और उसके बाद केवल अगर आपको डिफरेंशियल इक्वेशंस पढ़ना है, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन ज़्यादातर इससे, वो आप एस एल रॉस की एक बुक आती है वहाँ से कर सकते हैं। तो ये आपका सारा मैंने अप्लाइड और प्योर, प्योर का जो है आपको बता दिया कि क्या-क्या बुक्स आप रेफर कर सकते हैं। और जैसे मैंने आपको तैयारी करने के लिए कहा है, अगर आप वैसे सच में ईमानदारी से तैयारी करते हैं तो आपका एग्जाम कोई नहीं रोक हो सकता है क्वालिफाई करने से, अच्छी रैंक से क्वालिफाई करने से। तो बस आज के इस सेशन में बस इतना ही। नेक्स्ट सेशन में आपसे मिलेंगे तो आपको बताएंगे कि नेट वर्सेस जेआरएफ, ठीक है। Thank you so much.